नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर भगवान राम को महाकाल मंदिर से भेजे जाने वाले लड्डुओं का भोग लगाया जाएगा। प्रसाद स्वरूप चढ़ाने के लिए पाँच लाख लड्डू भेजे जाएंगे। शुक्रवार सुबह युवा दिवस पर सीएम डॉक्टर मोहन यादव की घोषणा के बाद उज्जैन में महाकाल मंदिर की चिंतामन यूनिट पर लड्डू बनना शुरू हो चुके हैं। एक करोड़ की ढाई सौ क्विंटल लड्डू प्रसादी तैयारी की जा रही है। कलेक्टर सिंह ने बताया कि सीएम के निर्देश पर भेंट स्वरूप पाँच लाख लड्डू अयोध्या भेजे जाएंगे। इनको तैयार करने में करीब पाँच दिन लगेंगे। लड्डुओं को अयोध्या पहुंचाने के लिए तीन से पाँच ट्रक की व्यवस्था करनी होगी। सत्रह या अठारह जनवरी को लड्डू खेप उज्जैन से निकलेगी। करीब इक्कीस जनवरी तक लड्डू अयोध्या पहुंच जाएंगे। महाकाल मंदिर के प्रशासक संदीप सोनी ने बताया कि एक लड्डू का वजन पचास ग्राम होगा। इन्हें अलग अलग डिब्बों में पैक किया जाएगा। इसके लिए रोजाना करीब सौ लोग एक्स्ट्रा काम पर लगेंगे। लड्डू यूनिट में बनेगा, लेकिन उसकी पैकिंग परिसर में होगी। इसके लिए मंदिर समिति चालीस बाय एक सौ अट्ठाईस का डोम बनवा रही है। महाकाल मंदिर का बनने वाला लड्डू शुद्ध होता है, इसमें पानी नहीं मिलाया जाता। लड्डू के पैकेट पर महाकाल मंदिर की ब्रॉडिंग होगी। पाँच लाख लड्डू बनवाने के लिए महाकाल मंदिर समिति करीब एक करोड़ रुपए खर्च करेगी। यूनिट में आम दिनों में रोजाना करीब चालीस क्विंटल बनाया जाता है। इसे अस्सी लोग तैयार करते हैं। राम मंदिर के लिए रोजाना करीब पचास क्विंटल लड्डू का निर्माण एक्स्ट्रा किया जाएगा। इसके लिए अलग से सौ कर्मचारियों को लगाया जाएगा। देश भर से महाकाल मंदिर में पहुंचने वाले भक्त लड्डू प्रसाद ले जाते हैं। यहाँ के लड्डू को भारत सरकार की संस्था Food Safety and Standard Authority of India ने हाइजीन के लिए फाइव स्टार रेटिंग दी है। दरअसल महाकाल मंदिर में मिलने वाले लड्डुओं को बनाते समय शुद्धता का विशेष ख्याल रखा जाता है। बीस साल से लड्डू प्रसादी तैयार करने वाले राजू हलवाई बताते हैं, लड्डू बनाने से पहले एक बार में बीस किलो बेसन, पाँच किलो रवा को बीस किलो देसी घी में मिलाकर भट्टी की तेज आंच पर सेका जाता है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।